तो आज हम देखेंगे क्लास 9 एससाइस 2.2 ठीक है पहला कोशन सुरू करते हैं क्या कोशन तो आज हम दो आज हम दो क्लास 9 एससाइस 2.2 ठीक है तो नोग स्टाट करते हैं क्या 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 करता है at x equal to 0 x में 0 रखेंगे इसका value क्या आया बहुत simple है px क्या given है px हमारा polynomial given है 5x minus 4x square plus 3 at x equal to 0 बतल एक्स के हमको 0 रखना है यानिके हमोंको p0 निकलना x पे 0 रख दिये 5 into जहाँ जहाँ x है 0 पुट कर देंगे 5 into यह 0 हो गया minus 4 into 0 का square plus 3 ठीक है 5 into 0 is 0 minus 4 into 0 का square क्या हो जहेगा 0 हो गया plus 3 क्या हमारा answer 3 ठीक है तो x equal to 0 पे हमारा polynomial रखेंगा value आया 3 next एक्स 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 माइनस 1 x equal to minus 1 px equal to 3 गिवन है 5x minus 4x square plus 3 चीक है तो P x equal to minus 1 यह आपको minus 1 पुटकर दिये यह होगा हमारा 5 into minus 1 minus 4 into minus 1 minus 1 square plus 3 चीक है 5 into minus 1 पहले multiply करेंगे what most rule 5 into minus 1 is minus 5 minus 4 into पहले square करेंगे पहले square करेंगे तर multiply होगा minus 1 square क्या होता है plus 1 plus 3 equal to minus 5 यह क्या होगा minus 4 and plus 3 minus 5 minus 4 is minus 9 plus 3 क्या एक answer होगा minus 6 ठीक है बस value put कर देना है जो given है और जो answer है हमारा minus 1 पहले answer होगा third इस नमारा x equal to minus 2 same process से बनाएंगे वो question आपको अपरे से करना है ठीक है नहीं समझना है तो comment push लेना है ठीक है अब next question देखते है तो question 2 है find P0, P1 and P2 for each of the following polynomials तो question number 2 है find P0, P1 and P2 for each of the following polynomials ठीक है polynomials given है हम लोगों को P0, P1 and P2 find out कर रहा है फर्स देखते हैं पहला हमारा क्या है कि वहले PY equal to Y square minus Y plus 1 ठीक है P0 निकालना है P0 जाने कि क्या Y का value 0 यहीं वान आप P0 आप क्या हुआ Y का value 0 यानि यहाँ जाँ जाँ Y है वापे क्या पूट कर देंगे 0 तो 0 का square minus 0 plus 1 क्या आएगा 0 का square 0 हुआ 0 आट गे आप 1 आएगा थाली answer ठीक है तो P0 is 1 next है P1 अब हम लोगों किसी का P1 नहीं कालना है मतलब Y का value 1 तो हम लोगों का square मतलब Y पर क्या रड़ देंगे 1 रड़ देंगे 1 का square minus Y यादिकी 1 plus 1 1 का square क्या होता है 1 होता है minus 1 plus 1 क्या होगया 0 छीक है 1 minus 0 is 1 योग यामारा answer P1 का value next है P2 P2 मतलब Y पर 2 रहेंगे योग यामारा 2 का square minus 2 and plus 1 2 का square क्या होगा 4 minus 2 plus 1 4 minus 2 is 2 and 2 plus 1 is 3 so 3 हमारा P2 का value हो गया ठीक है समझे है next उसे एक और देख लेता है question number 2 क्या है Pt is equal to 2 plus T plus 2T square minus TQ ठीक है first P0 निकालते है P0 क्या हो जाएगा जहाँ जहाँ T है T का value 0 यहाँ पर T है यह क्यों यह होगा 0 plus 2 multiplied by T का square यानिकी 0 का square minus TQ यानि 0Q so 2 plus 0 है अटा दिये 2 into 0 का square 0 होता है 2 into 0 0 होगया minus 0 का cube 0 ही होता है यानि क्या है 2 आया P0 का value यापे 2 आया अब हम उनिकाले में P1 P1 तो यह होगा यानिका यानिका 2 plus यापे 1 जाएगा plus 2 into 1 का square minus 1 का cube so 2 2 plus 1 plus 1 का square 1 2 1 का cube is 1 क्या यानिका 3 4 5 5 मिनस 1 is 4 यानिका 4 next step P2 P2 यानिका 2 पिरिकालते है value 2 plus क्या यानिका T पे 2 plus 2 into 2 का square and minus 2 का cube यानिका 2 plus 2 plus 2 का square 4 होता है ये क्या होगिया 2 into 4 minus 2 का cube कितना होता है 8 2 plus 4 2 पोज़ा 8 minus 8 ये क्या होगिया 0 होगिया यानिकी 4 हमारा आगिया P2 का value ये होगिया second question third and fourth आपको अप्रेसे करता है क्या करेंए बस 0 पुटका देंगे 0 का cube P0 क्या होगिया 0 का cube 5 ये answer 0 P1 यानिकी 1 का cube क्या है अँसर 1 P2 यानिकी 2 का cube यहापे 2 होजाएगा 2 का cube क्या होजाएगा 8 ये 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 क्या लिए 0 minus 1 and 0 plus 1 और दो लोगो क्या तर देंगे multiply 0 minus 1 और यहाँ पे 0 plus 1 ये होगे हमारा minus 1 into plus 1 क्या है minus 1 answer हो गया 0 पे उसी तरह 1 पे लखना है 1 minus 1 1 plus 1 फिर next 2 2 minus 1 and 2 plus 1 जो आएगा वैलू पर उसको मनिपाइ कर दिना है कि कैए 3rd and 4th आपको अप्रेसिव करना है आवलों चलते Q3 में Q3 देख नहीं है Q3 देख नहीं है Q3 वैलिफार whether the following are 0s of the polynomial indicated against them कि कैए पहले बतार 0s of the polynomial क्या था value of x at which Px become 0 X का वो value जिससे polynomial का value 0 हो जाए उसके को क्या कहता है 0 अप्र पूछ रहे है कि यह polynomial given है और उसके बतल में X का value given है क्या लिए इसका 0 अप्र पॉलिफार है yes या no बताना है तो यहाँ क्या क्या करेंगे X का value पर minus 1 में 3 given है अगर इस value का हम लोग जाए पूट किये अगर Px का value 0 हो गया इसका मतब क्या होगा कि यह इसका 0 अप्र पॉलिफार है हाँ ना ठीक है वही में ही होता है X का वो value अगर X का value आप minus 1 by 3 अगर आप पूट किये अगर Px का value 0 हो गया तो हम लोग उसको बोलेंगे कि यह इसका 0 अप्र पॉलिफार है ठीक है ताम लोग पूट करते हैं P minus 1 by 3 यह क्या हो गया 3 into minus 1 by 3 plus 1 यह 3 3 cut हो गया minus 1 plus 1 क्या है 0 आया 0 आया मतलब क्या होगा Yes minus X equal to minus 1 by 3 X equal to minus 1 by 3 is the 0 of the polynomial of the polynomial Px equal to Px equal to 3x plus 1 चीक है 0 हो गया मतलब है next यह ते 2nd question आपके X value 4 by 5 है आपके X value 4 by 5 put कर दिये 5 into यह क्या हमाना 4 by 5 क्वाल ईकु तो गुक्ते हैं तो और शो इन खैवे नहीं है नहीं है सब्सक्राइब एंटेट निए लिएट तुटिएगा इन रीड़ह मनिया और वालगए ऋ। पॉलिनोमियल PX इकल तो 5X-5, ठीक है, सिम्पल है, नेक्स लेक्टर है, आपर दो वायू गिवेल है, 1 and minus 1, तो दोनों को चेक करना होगा, पहले 1 को चेक करने, तो P1 इकल क्या होगा, या 1 का स्क्वार माइनस 1, यानि 1 minus 1 इकल तो 0, 1 पे तो 0 आगिया, अब माइनस 1 पे चेक करते है, minus 1, क्या होगा, minus 1 का स्क्वार माइनस 1, तो minus 1 पे तो क्या होता है, plus 1, minus 1, equal to 0, इसमें भी 0 आगिया, मतलब दोनों इसका 0 अधा, पोलिनोमियल है, क्यालिक है, x equal to 1 and minus 1, are the zeros of the polynomial, px equal to x square minus 1, दोनों इसका 0 अधा, पोलिनोमियल है, क्या पे तो आगिया, दोनों पूट करेंगे, p minus 1, यह होगा, माना minus 1 plus 1, और यहापे minus 1 minus 2, minus 1 plus 1 क्या होदा है, 0, और यहापे क्या है, minus 1 minus 2 क्या होदा है, minus 3, यह होज़ा रप into minus 3, वह होज़ा है, 0, जी कहा है, 0 आगिया, next input करते है, p2, तो यह होगा, माना 2 plus 1, और यह होगा, 2 minus 2, तो इक्वाल टो, 3 इंटो, यह 0 होगा, फिर आगिया, माना 0 बाल्यू, तो यहापे, यहांटो आप स्क्राुम्ष गल्हों गाल में एगाल फैशुटन स्वाइन फon наш फिर आप 252 आपे अब श loops और 10 Ведь अकैंघUM ऴॉते हैंने पॉन कर दो हो गाल मियका फिर अंड द अघीर में kवाद करणा पर effort वाय तो हो गैं टीक है तो आई एकस्ट इकर देखते हैं प्यावार्ट इस्ट प्रकेटार कर देखेंगें प्लस फ्लस एप्लेकोशांगि प्लॉस से स्ट है निकरद कैसे सब्सक्राइब सब्सक्राइब सिससे क्या रिकिन है, minus m by l, minus m by l, plus, plus m, ठीक है, यह l and l कट गया, minus m plus m, minus m plus m, क्या होगा, 0 होगा, same value and positive negative, ठीक है, क्या रिकिन है, P, X, X, equal to, minus m by l, is the 0 of the polynomial, P, X, equal to, l, k, plus, m, ठीक है, और दो कोशन है, ढखे, question number 7 px equal to 3x square minus 1 इस वे एक ता वे बूत करना है minus 1 by root 3 and 2 by root 3 दो रोग बूत करना है पर ले 1 by root 3 करने minus 1 by root 3 equal to क्या आजएगा 3 into minus 1 by root 3 का square plus sorry minus 1 चीक है 3 into minus 1 by root 3 का square x का value minus 1 क्या जाएगा 3 into minus 1 by root 3 का square क्या होगा minus minus plus होगा sin तो plus होगा 1 to square 1 root 3 का square 3 minus 1 यह 3 and 3 क्या होगा 1 minus 1 क्या होगा 0 1 minus 1 by root 3 पर दो 0 आगा अब 2 by root 3 पर चेक करेंगे 2 by root 3 पर p 2 by root 3 equal to क्या होगा 3 into x the square 2 by root 3 square minus 1 चाहिए 3 into 2 by square क्या हो यह 4 root 3 the square 3 minus 1 यह 3 3 कट हो गिया 4 minus 1 is 3 यह पिर 0 नहीं आया चाहिए लिकिंगे x equal to minus root x equal to minus 1 by root 3 is the 0 of px equal to क्या है 3x square minus 1 but x equal to 2 by root 3 is not the 0 of px equal to 3x square minus 1 ठीक है यानि के x equal to minus 1 by root 3 इसके 0 आ गिया था तो यह हमारा 0 of the polynomial है लेकिन 2 by root 3 पे हमारा 0 नहीं आया 3 आ रहा है तो बत्ता इसका यह नहीं है 0 of the polynomial ठीक है next question देखते हैं question number 8 px equal to 2x plus 1 x पे 1 by 2 put करना है तो हमारा अगर p 1 by 2 यह होचा है का हमारा 2 into 1 by 2 plus 1 यह 2 2 कट गिया 1 plus 1 2 यहां पे बिजिरो नहीं आया तो क्या लेकिन ही नो x equal to 1 by 2 is not the 0 of polynomial px equal to 2x plus 1 ठीक है होगे है question number 3 अब नेक्स question बढ़ से question number 4 पे ठीक है next question question number 4 क्या है 0 of the polynomial in each of the following cases हम लोगो कब यहां पे 0 of the polynomial find करना है ठीक है कैसे करते हैं px equal to x plus 5 0 of the polynomial find करना है मुदा x का हो value जिसे हो px 0 हो जाए यह आपका px equal to क्या करीए 0 एलाइश्टे px को ही 0 कर देना है तो px value क्या है x plus 5 equal to 0 हो गया x equal to minus 5 so minus 5 is the 0 0 of px equal to x plus 5 ठीक है सिरपार लें क्या करना है px equal to x plus 5 पर 0 from the polynomial प्रेइड प्रेंट px को जो 0 कर देएगे च्योंख ही 0 प्रेंट गया होता है x top value हमको एक्सा बाइन चाहिए x top value जिसे x 0 हो जाए ता मैं भाइन करीए यह ने कमक्षरां प wonder जो जी पोर्ण 1 इसाज जी ओम करए के एंप गया यह फोले सिर्थ कर दिए यह भारी साइस्ट national लाहिए आनल अटाए आनल यह हम meglio आनल निफa श्रै dua यह दो फालेंगे मानब फालेने यह सेडिंदिशोची जह प्रॉस्च same extent P x को 0 कर दिये P x equal to 0 चीक है 2 x plus P x से रहीं क्या है 2 x plus 5 is equal to 0 हो गया यानी की 2 x equal to kya भजाएगा minus 5 x equal to kya हो गया minus 5 by 2 योग हमारा आंसर ठीक है fourth number Px equal to 3x minus 2 क्या करेंगे Px equal to 0 यानि की 3x minus 2 equal to 0 so 3x equal to 2 and x equal to 2 by 3 यह क्या मारा हाँ ठीक है next Px equal to 3x Px equal to 0 यानि 3x equal to 0 so x equal to 0 by 3 that is 0 ठीक है 6 number Px equal to Ax A not equal to 0 याँ अपर A0 नहीं है A0 हो जाएना तब तो यह constant polynomial बन जाएगा इसमें A0 नहीं पहला क्या करेंगे Px equal to 0 ठीक है तो अबारा Ax equal to 0 so x equal to x equal to 0 by A यानि की x अबार क्या होगा 0 x अबार इस जो 0 आरा वह यहाँ आरा यहाँ अबारा 0 ता polynomial है इस polynomial नहीं है next Px equal to Cx plus D यहाँ पर C 0 नहीं है C 0 हो जाएगा तो यह constant polynomial बन जाएगा इसलिए C 0 नहीं है and C and D यहाँ real number इस सबसे घपराना नहीं है जो इस्टेक हामेर वही करें Px equal to 0 ठीक है यानि की Cx plus D equal to 0 यहाँ पर Cx क्या वह जाएगा minus D so x equal to minus D by minus D by C यहाँ आपको समझ रहा होगा थाइक यू